Hello guys, welcome back to my channel. तो मैंने कहीं कुछ ऐसी गलतियां की है जिनसे मैंने सबक लिया है और उन्हें बहुत ही स्मार्ट तरीके से रिप्लेस किया है। तो कहीं आप भी तो ये गलतियां नहीं करती हैं, कोई बात नहीं अगर करती हैं तो। आगे मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप उन्हें किस तरह से सुधार सकते हैं और एक बहुत ही अच्छी tips अपना सकते हैं। तो चलिए देर नहीं करते हैं और हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि यहाँ पर मैं जो भी बताऊंगी वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, इसलिए आप कुछ ऐसा मत सोचिए कि मैं किसी ब्रांड के बारे में बात कर रही हूँ। तो चलिए हम अपनी बात स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप भी इस तरह की साबुन का यूज करती हैं बर्तन धोने के लिए और लॉन्ग टाइम से करती आई हैं तो अब मत करिएगा, शायद ये प्रॉब्लम आपके साथ भी आ रही होगी जो मेरे साथ आई थी। तो इसको मैंने मैं जब यूज करती थी तो ये देखिए मेरे यहाँ पर ना अंगूठे में आपको दिख रहा हो कि नहीं, बट यहाँ पर ना मेरी साइड साइड से भी चमड़ी निकल रही है और इधर ये नाखून साइड से यहाँ से भी निकल रही है और ऊपर साइड पे, ऊपर साइड में यहाँ पर ये देखिए ऐसा कट कट आपको दिख रहा होगा, तो इस तरह से हो रहा है। और आपका हो रहा है कि नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे हाथ जो हैं वो रूखे हो रहे हैं और इसी तरह से सारी फिंगर्स के नेल्स के साइड में चमड़ी निकल रही है और विंटर में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। तो फिर हम क्या करें, क्या हम बर्तन धोना बंद कर दें? नहीं, ऐसा हम बिल्कुल नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम हाउस वाइफ हैं, हमें बर्तन तो धुलना ही पड़ेगा। तो चलिए हम कुछ स्मार्ट tips अपनाते हैं और मैंने जो यूज किया आपको भी बताती हूँ। तो हमें इस साबुन को यूज़ नहीं करना है, हम इस तरह से कोई भी लिक्विड डिश वॉश ले लेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया आपको, जो आपको जिस कंपनी का आपको अच्छा लगे, जिस ब्रांड का आप यूज कर सकती हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैं इसका यूज़ करती हूँ। तो इसका मतलब कि यूज़ करना बहुत ही सिंपल है और ये बहुत ही इफेक्टिव होता है। आप अगर थोड़ा सा क्वांटिटी में लेंगी और फिर उसमें पानी ऐड कर दीजिए, क्योंकि हम हाउस वाइफ लोग थोड़ा बचत भी करना चाहती हैं, तो अगर आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे तो ये ज़्यादा बन जाएगा और आपके ज़्यादा से ज़्यादा बर्तन धुलेंगे। और इस और इससे ना जो ऑयल वगैरह होता है बहुत जल्दी छूट जाता है। और सबसे प्लस पॉइंट ये है कि जो हमारे हाथ ख़राब होते हैं वो नहीं होते हैं, वो सॉफ्ट बने रहते हैं और ऐसे मतलब स्किन वगैरह निकलने की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और ये जो प्रॉब्लम्स होती है विंटर में ज़्यादा होती है, हो सकता है कि आपको समर सीज़न में या और सीज़न में ना ये समझ में आए, बट विंटर में बहुत ज़्यादा होती है। और देखिए इससे झाग भी बहुत ही अच्छा सा आता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो अगर ये मेरा वीडियो आज अच्छा लगे आपको और मेरी कोई भी tips आपको अच्छी लगे तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बताते हैं आपको नेक्स्ट अपने हैक के बारे में। और ये जो मेरे सारे हैक टिप्स हैं, ये सब विंटर से रिलेटेड है, बाकी और सीज़न में भी आपके ये काम आएँगे। बट अभी मैं विंटर के हिसाब से यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह से अगर हम खड़े होकर के बर्तन धोते हैं और अगर आप बैठ करके धोती हैं तो शायद ये प्रॉब्लम आपके साथ ना हो, बट अगर आप खड़े होकर के सिंक में बर्तन धोती हैं तो अक्सर ये प्रॉब्लम हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर मेरे कपड़ों में छींटे पड़ गए हैं। तो मैं क्या करती थी पहले कि खाना बनाने के लिए तो मैं एप्रन पहन लेती थी, बट बर्तन धोने से पहले मैं उतार दिया करती थी। बट ये देखिए यहाँ पर किस तरह से दाग वगैरह लग जाते हैं, ऑयल वगैरह लग जाते हैं, क्योंकि हम झुक करके करते हैं और फिर पानी का छींटा तो आता ही है। तो आप क्या करें कि जो एप्रन पहनती हैं आप खाना बनाते समय, वही एप्रन आप बर्तन धोते समय भी पहन के रखिए। तो इससे क्या होगा, जो भी दाग स्पॉट वगैरह लगेंगे, पानी वगैरह के छींटे पड़ेंगे, वो आपकी एप्रन पर पड़ेंगे। और जैसे कि अभी विंटर का टाइम है और अगर थोड़ा सा भी पानी पड़ जाता है तो वो बहुत ठंडक देता है, गलता है, तो ये आप आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इसलिए आप एप्रन पहन कर रखें तो इसी में पड़ेगा और फिर आप इसको उतार करके और रख दीजिए अपना। जब आपका बर्तन वगैरह धुल जाए, स्लैब वगैरह, यहाँ तक कि आप जब स्लैब साफ़ करें या किचन में पानी वाला कोई कोई भी काम करें तो आप इसे पहन सकती हैं और फिर उतार करके आप इसे टांग दीजिए, ये सूख जाएगा और आपके कपड़े गीले नहीं होंगे, आपको कपड़े भी चेंज नहीं करने पड़ेंगे और ठंड में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसा कि हमें किचन में सब कुछ साफ़ सुथरा रखना चाहिए, नहीं तो अगर यहाँ पर हमें अच्छे से cleaning करनी होती है गैस की, स्लैब की और किचन में रखे हुए हर एक चीज़ की अच्छे से सफाई करनी होती है, अगर नहीं तो अगर यहाँ पर थोड़ा सा भी आटा वगैरह, जैसे हम रोटियाँ बनाते हैं आटा गिर जाता है, अब वहाँ अगर रहेगा तो कॉकरोच, कीड़े, चींटियाँ यहाँ पर हो जाती हैं और फिर वो मतलब कि हम हार्मफुल होंगी हमारे लिए। तो इसलिए हमें डेली यहाँ पर cleaning करना ज़रूरी होता है। तो मैं पहले क्या किया करती थी कि जैसे ये मैं अगर लिक्विड यूज़ कर रही हूँ, साबुन यूज़ कर रही हूँ, तो उसी से मैं सारे स्लैब को और गैस ढेर सारा पानी लेकर के मैं धो दिया करती थी। और मतलब कि केवल स्लैब को ही नहीं, मैं गैस चूल्हे को भी यहाँ पर पानी डाल करके खूब सारा पानी डाल डाल करके धो देती थी और बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता था और मुझे बहुत अच्छा लगता था। बट इसका मुझे बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा, क्या जो मैं आपको बताती हूँ। अब तो अगर आप भी इस तरह से पानी यूज करती हैं धोने में तो ऐसा बिल्कुल ना करें। तो ये देखिए यहाँ पर जो इसका स्टैंड था ये यहाँ पर निकल चुका है क्योंकि इसमें लग गई है जंग और ये यहाँ से भी निकल रहा है। तो हमें इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि अगर आपका स्टील का भी है, जैसे ये तो टफ ग्लास का है, बट अगर आपके पास स्टील का भी है तो उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप डेली डेली उसमें पानी भर भर के धुलेंगी तो। तो इसलिए आपको यहाँ पर ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो इसी तरह का नुकसान आपके साथ होने वाला है।
बाकी आप स्लैब को स्लैब को धो सकती हैं और जो आपका बर्नर है, स्टैंड है, उसे आप अलग से बर्तन की तरह मांज करके अच्छे से धो सकती हैं। बट लेकिन आपको अपने गैस चूल्हे को इस तरह से पानी डाल करके नहीं धोना है। हाँ हो सकता है अगर आप वीक में एक बार डीप क्लीन कर दीजिए तो भी इतना पानी नहीं डालना है, जितना कम से कम पानी हो सके उतना यूज करके इसे अच्छे से क्लीन रखना है। तो चलिए यहाँ पर मैं स्टैंड वगैरह, बर्नर वगैरह तो इससे धुल लेती हूँ। तो आपको कपड़े लेना है और कपड़े से ही अच्छे से पोंछ लेना है अपने गैस चूल्हे को। और ये जो टफ ग्लास वाले होते हैं ना, ये बहुत ही जल्दी से क्लीन हो जाते हैं, इनमें ज़्यादा स्पॉट वगैरह ज़्यादा मतलब कि जमते नहीं हैं। जैसा कि स्टील वाला जो आपका गैस चूल्हा होता है उसमें अगर कुछ भी खाना जम जाता है तो वो ज़्यादा सूख जाता है, बट इसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, बहुत आसानी से मतलब छूट जाता है। तो आप कोई भी गीला कपड़ा लेकर के उससे छुड़ा सकती हैं। और कहते भी हैं ना कि सबसे अच्छा गुरु एक्सपीरियंस ही हमारा सबसे अच्छा गुरु होता है। तो यहाँ पर मैंने अपने एक्सपीरियंस से और मतलब कि हाउस हाउस में काम करने से, अपने घर में काम करने से मैंने बहुत सारे एक्सपीरियंस लिए और बहुत सारी, बहुत सारे सबक सीखे मैंने। तो बस आपको मतलब कि यही ध्यान रखना है, क्लीन भी रखना है और उसे ड्राई भी रखना है। खास करके गैस चूल्हे को, स्लैब को तो आप जैसे चाहें वैसे साफ़ कर सकती हैं। तो ये देखिए फिर आप कपड़े से पोंछने पर भी यह बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है और अपने किचन को आप बिल्कुल क्लीन, नीट एंड क्लीन रखिए। ये देखिए यहाँ पर मैंने सब कुछ साफ़ कर लिया है। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट tips की तरफ। तो हमें क्या होता है, मॉर्निंग में बहुत सारे काम होते हैं, टिफ़िन बनाना होता है, लंच बॉक्स बनाना होता है हस्बैंड के लिए, बच्चों के लिए। तो इस समय जैसा कि विंटर है तो बहुत सारे साग आ रहे हैं, जैसे ये चने की साग, पालक, मेथी की साग, कोई भी है तो हम इसे नाइट में ही तोड़ करके रख लेते हैं, तो मॉर्निंग में बनाने के लिए आसान होता है। तो यहाँ पर आप तोड़ करके तो रख लें, लेकिन इसे धो करके बिल्कुल ना रखें, क्योंकि अगर मैंने क्या किया था एक दो बार ना ऐसे तोड़ करके धो करके भी नाइट में ही रख दिया, सोचा कि मॉर्निंग में धोना भी नहीं पड़ेगा, पानी वगैरह भी निकल जाएगा, तो हमें धोना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि वो थोड़ी थोड़ी ख़राब हो जाती है अगर हम धो करके रख देंगे ना और रात भर वो गीली पानी में पड़ी रहेगी तो जो हमारी साग होती है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। तो इसलिए हमें धो करके नहीं रखना है। मॉर्निंग में थोड़ा सा हमें टाइम ज़रूर लगेगा, बट थोड़ा सा टाइम निकाल करके इसे अच्छे से धो करके और फिर हमें इसे यूज कर लेना है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट tips की तरफ। तो अगर आप भी इस तरह की टिफ़िन टिफ़िन बॉक्स को रखने के लिए अपने हस्बैंड को देती हैं, लंच बॉक्स देती हैं और इसे रखने के लिए किसी कैरी बैग का यूज करती हैं, जैसे कि आजकल ऐसे ओपन टिफ़िन लेकर के कोई नहीं जाता है, तो इस तरह के हम कैरी बैग का यूज करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो मेरा कैरी बैग है ये जूट का है और मैं आपको बता दूँ कि ये चा पाँच छः साल हो, पाँच छः साल हो गए हैं इस कैरी बैग को। तो मतलब कि ये बहुत ही अच्छा था, देखने में भी अच्छा था और बहुत ही अच्छा था। मैं इसे अच्छे से क्लीन कर देती थी, बट हाँ मैंने एक गलती कर दी है इसको क्लीन करने में, जो कि मैं आपके लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि आप लोग ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। तो ये देखिए इसका क्या हालत हो गया है। तो कुछ तो ये पुराना हो गया है, इस वजह से भी है क्योंकि लॉन्ग टाइम हो गया और एक मैंने गलती भी कर दी है इसको वॉश करने में, क्लीन करने में। तो अगर आपके पास भी इस तरह के जूट के बैग हैं तो जब आप इन्हें क्लीन करने जाएं तो इसे हाथ से ही साबुन लगा करके और हल्के हाथ से इसे घिस करके धो दें। आप इस कपड़े धोने वाले ब्रश का यूज़ बिल्कुल ना करें। I hope आज का वीडियो मेरा आपको अच्छा लगा होगा और कोई ना कोई tips आपके काम ज़रूर आई होगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।